नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका INN24 में। बढ़ते हैं Jharkhand की खबरों की ओर।
Keredari प्रखंड क्षेत्र के कंडाबेर पंचायत निवासी समाजसेवी सह मुखिया प्रत्याशी दिनेश साव ने पंचायत अंतर्गत ग्राम पतरा खुर्द गांव में शिविर लगाकर गरीब असहाय लोगों के बीच साढ़े तीन सौ कंबल टोपी और छोटे बच्चों के लिए स्वेटर का वितरण किया। यह शिविर पतरा खुर्द शिव मंदिर परिसर में लगाया गया था। कंबल टोपी और स्वेटर लेने के लिए लोगों की भीड़ सुबह से ही लगने लगी थी और लोगों की भारी भीड़ कंबल टोपी लेने के लिए उमड़ पड़ी। शिविर में उपस्थित लोगों को दिनेश साव अपने हाथों से कंबल वितरण किए। कंबल टोपी स्वेटर शॉल प्राप्त कर लोग काफी खुश नजर आ रहे थे और समाज सेवी दिनेश साव के इस कदम से हर्ष व्यक्त कर रहे थे। इस अवसर पर समाज सेवी दिनेश साव ने कहा कि बढ़ते शीतलहर को देखते हुए मैंने निजी मद से पुरुषों के लिए कंबल व टोपी, महिलाओं के लिए शॉल व टोपी और बच्चों के लिए स्वेटर टोपी का वितरण किया। समाज का सेवा करना हमारा बचपन से उद्देश्य रहा है। मानव सेवा करने से हमें अद्भुत आनंद की प्राप्ति होती है और मैं आजीवन समाज की सेवा करता रहूंगा। साथ ही आगामी पंचायत चुनाव में बतौर मुखिया प्रत्याशी के तौर पर चुनाव में आने का विचार है। इस अवसर पर राम टहल राणा, वीरेंद्र राणा, राजेश्वर साव, प्रकाश साव, प्रताप राणा, दिलीप कुमार राणा, दीपक शर्मा, हेमराज महतो, अशोक बंटी राज, हेमराज महतो, उमेश राणा, तूफानी मियां, सुल्तान समेत सैकड़ों महिला पुरुष शामिल थे।